NewsClick में आपका स्वागत है। आज हमारे साथ है JV PAWAR, जिनको मराठी में जवी पवार के नाम से भी जानते हैं। हम इन्हें इनके दलित साहित्य के लिए तो जानते ही हैं, साथ ही साथ इन्होंने दलित पैंथर्स मूवमेंट की महाराष्ट्र में नींव रखी थी। तो पवार जी, पहला सवाल आपसे अ, मेरा है दलित पैंथर्स मूवमेंट के बारे में ही। उस टाइम पे जब आपने अ, ढसाल जी और ढाले जी के साथ जब अ, इस मूवमेंट की नींव रखी, तब इमीडिएट ट्रिगर्स क्या थे, क्या घटनाएं ऐसी उस टाइम पे हो रही थी कि आपने इस मूवमेंट की शुरुआत की?
वैसे तो सदियों पर से दलितों पर अन्याय अत्याचार होता रहा था। 1965 के दरमियान भारत में ऐसी अवस्था थी, इंदिरा गांधी का राज था और अन्याय अत्याचार बहुत ही आने होते थे। पहले होते नहीं थे, ऐसे नहीं थे, मगर अब न्यूज़पेपर में वो आने लगे। वो भी कितने आने आते थे, वो सेवन एट परसेंट नहीं, वो बहुत ही कम पेपर में आते थे। फिर भी वो आने के बाद हमने जब जब पढ़ते थे तो हमारा खून बढ़ता था, क्योंकि हम बेसिकली हम राइटर थे। हम जो दलित पैंथर से के जिन्होंने नींव रखे वो सब दलित पैंथर के पहले राइटर ही थे। तो हमने विचार किया कि दलित पैंथर का दलित साहित्य हम लिख रहे हैं और हम अपने कविताओं में हम ये करेंगे वो करेंगे, मगर अत्याचार तो होते रहते। तो इस अत्याचार के खिलाफ अगर हम लड़ नहीं रखे तो केवल लिखने से क्या क्या काम है। उसी वक्त में इंदिरा गांधी जी ने एक पार्लियामेंट्री कमेटी का एक पार्लियामेंट्री कमेटी की थी, जिसका चेयरमैन था इलिया पेरुमल, वो भी एमपी थे, साउथ के एमपी थे। उसने ऐसा उसको कहा दिया था कि वो पूरे देश में घूमे और पूरे देश में जिस प्रकार के अन्याय अत्याचार होते उसका एक प्रकार का उसने वो कैटलॉग करे या वो संग्रहित करे। उसने जब 1965 में वो कमेटी वाज फॉर्म, उसके बाद एक उसने टेन जनवरी 1970 को अपना रिपोर्ट सरकार को दे दिया। उसमें तो ऐसा दिखाया था कि भारत भारत में पूरे सभी राज्यों में बहुत से अन्याय अत्याचार हो रहे थे, हर किस्म का अत्याचार हो दिया था। कैसे औरतों पर अत्याचार होते थे, उनको कैसे नंगे नंगे करके उनको उनके जुलूस निकालते थे, जो वेल होते वाटर पा, पानी पीने की वेल होते उसमें अंदर गंदी चीज़ें डालना, कभी-कभी मरे हुए कुत्ते को फेंक फेंक दे, फेंक देना, इस प्रकार के। और पानी का तो एक पानी तो किसी को मिलता ही नहीं था। बाबा साहब अम्बेडकर ने पानी के लिए 1927 में लड़ा दिया, उसके बाद भी पानी किसी को मिलता नहीं था। तो ये सब इतने अत्याचार हो रहे थे और उसका रिपोर्ट जनवरी सेवेंटी में आया, मगर गवर्नमेंट में इतनी ताकत नहीं थी कि वो रिकॉर्ड रिपोर्ट टेबल पे रखे, पार्लियामेंट के टेबल पे रखे, उनकी इतनी रिपोर्ट नहीं थी। फिर भी उसका बाद में वो अप्रैल अप्रैल सेवेंटी में वो रखी गई टेबल पे। उसके बाद में जो पे, पेपर में आया वो इतना भयावह था, क्योंकि जैसे कि आप जानते हैं कि अमेरिका में ब्लैक पीपल थे और ब्लैक पीपल के पर इस प्रकार का अन्याय अत्याचार होता, वो लोगों ने सब कंसोलिडेट किया, जितने भी अत्याचार होते थे एक बरस का कंसोलिडेशन किया। वैसे ये कंसोलिडेटेड रिपोर्ट आया था, एक अत्याचार होगा तो उसे हमें ज़्यादा उसके बारे में कुछ नहीं समझता है, पर जब ज़्यादा से ज़्यादा अत्याचार इकट्ठे किए गए, कंसोलिडेट करके गए, तो उनको उसकी गंभीरता ज़्यादा महसूस हुई। और इस गंभीरता के विरोध में हमने विचार किया कि हम केवल लिखेंगे नहीं तो हम हाथ में जैसी पेन लेता है वैसा ही पेन के साथ हम हम हाथ में रास्ते में उतर के हम कुछ करें। तो उसी वक्त युवा युवक आघाड़ी नाम की एक संगठन थी, वो युवक आघाड़ी के संबंध से हमने वहाँ के उसी ज़माने के चीफ मिनिस्टर थे वीपी नायक, उनको मिले। और ऐसी एक घटना घटी थी कि परभणी नाम का ज़िला है महाराष्ट्र में, इस ज़िले में दो औरतों को नंगे करके उनका ये उनका ये फॉल्ट क्या था कि वो, वो बीर थी यानी कि वेल थी, वेल पे उसने पानी पीने का गुनाह किया, बस केवल पानी पीने का गुनाह किया, इसलिए वो दोनों को नंगी करके पूरे पूरे गांव में उसको उनका परेड निकाला था। तो इसका आने के बाद हम और हो गए, अभी क्या करें, तो हमने नायक को, चीफ मिनिस्टर नायक को बताया, बोला नायक बोले कि आप जगह रहो, आप रिपोर्ट लाओ। हम बोले हम क्यों रिपोर्ट लाएंगे, आपके पास पुलिस है, आपके पास सब कुछ है, आप रिपोर्ट लाना चाहिए, आप लेना चाहिए। तो क्या हुआ, हमारे सब उसी ज़माने के जो हमारे जो साथी थे, जैसे आप जानते हैं आज वो एमपी है हुसैन दलवाई या भालचंद्र मुनगेकर है, जैसे जो हमारे साथ में काम करने वाले थे, वो लोगों ने तय कर दिया कि उसी गांव में जाके और दो दो औरतों को नंगी की नंगी किया है, उनको हम साड़ी दे देंगे। तो हमने, मैंने और Namdeo Dhasal ने विरोध किया। हम बोले हमें उस गांव में जाकर और वो औरतों को लोगों के सामने लाए गए और बोले ये लो, ये इन्हीं को ही नंगे किए। तो बोले यह अच्छी बात नहीं। तो इसलिए मैंने और Namdeo Dhasal ने हमने विरोध किया। हम दूसरे दिन वो जाने वाले थे सब लोग उस गांव में, हम नहीं गए। और कभी बाद में ऐसा हुआ कि अब क्या करें। शुरू में हमारे दिल में Namdeo Dhasal और मेरे दिल में ऐसा था कि हम कोई तो अंडरग्राउंड करें और कोई अत्याचार होता है वो अत्याचार के गांव में जाए और बोले कि ये अत्याचार आपने किया ना, हम अत्याचार का बदला लेने के लिए ये ऐसा ऐसा करें। मगर ग्राउंड अंडरग्राउंड करने से ज़्यादा पब्लिसिटी नहीं होगा और लोगों को हमने जो एक प्रकार का संरक्षण देना था वो संरक्षण हम नहीं दे पाते थे। इसलिए हमने ट्वेंटी नाइन्थ मई 1972 को रास्ते में मेरे घर से, मैं बैंक में काम करता था, मेरे घर से हमेशा रो, रोज़ाना Namdeo Dhasal मेरे घर आता था, क्योंकि वो मेरे एरिया में रहता था। बिल्कुल वो गरीब था, इतना गरीब था कि पूछो मत। और चाय पीने के लिए भी, नाश्ता करने के लिए भी मेरे घर आता था, क्योंकि मैं तो बैंकर था, थोड़ा सा मेरे पास कुछ पैसा होता था, तो वो मेरे पास आया और हमने रास्ते में जाते जाते हमने तय किया कि ये लोग अब वहाँ जा रहे और औरतों को साड़ी देंगे, हम क्या करें, हम तो नहीं गए, हमने तो विरोध किया, हम क्या करें। तो रास्ते पे हमने विचार किया ऐसा कोई रिवॉल्यूशनरी लड़ाकू संगठन हम तैयार करें और उस लड़ाकू संगठन का हमने रास्ते पे ही बम्बे के एक रास्ते पे मेरे घर से मेरे बैंक तक और रास्ते में हम चल रहे थे, उस रास्ते पे हमने दलित पैंथर नाम का एक संगठन का संगठन स्थापित किया। मतलब दलित पैंथर का ओरिजिनल जो संस्थापन है, है वो, वो ये Namdeo Dhasal और JV PAWAR है, क्योंकि दूसरे दिन पेपर में हमने दिया, पेपर वाले ने उसका कुछ कॉग्निजेंट लिया नहीं, ना पुलिस ने कॉग्निजेंट लिया, कोई पेपर ने ज़्यादा छपा भी नहीं है, बिल्कुल कॉर्नर पे किधर ऐसे ऐसे एक संगठन स्थापित हुए, इतना ही आया था। उसके बाद हमने दलित पैंथर का स्थापना तो किया और उसके स्थापना करने के बाद हमने जिस प्रकार का अत्याचार हो रहा था उस अत्याचार पे हम जाते थे। फॉर एग्जांपल थाना ज़िले में ऐसा हुआ था कि एक बीर में एक वो कुत्ता डाला था, मरा हुआ कुत्ता डाला था। हम उस गांव में गए, Namdeo Dhasal मैं और मेरे हमारे साथी गए, और हमने जिन जिसने डाला होगा तो वो पता नहीं किसने डाला होगा, हमने वहाँ के जो मुखिया था, जो सरपंच था, उसको हमने बुलाया और उसके मान पकड़ के उसको बीर का पानी हमने पिला पिलाया। इस प्रकार का हम काम करते थे। ये ये जो काम था जैसे वैसे को जैसा ऐसा ही हमारा काम था। और करते करते हमारी इतनी लोगों में गई, पुणे जिला और ठाणा जिला, ये ज़िले में हमने इतने काम किए कि वो संगठन बढ़ता गया, बढ़ता गया। तो संगठन के स्थापना के समय आ, मेरे हमारे साथ Raja Dhale जी नहीं थे, वो युवक आघाड़ी के थे नेता। हम Namdeo Dhasal और मैंने हमने संस्थापन किया, स्थापना की। मगर एक बात इतनी सच है कि Raja Dhale जब ने, Raja Dhale ने जब नेशनल फ्लैग के बारे में एक वर्तमान पत्र में लिखा और वो नेशनल फ्लैग का उसने इंसल्ट किया है, ऐसा समझकर उसके बाद में पेपर में जो आता रहा बहुत सी चर्चा हुई। उसी कारण दलित पैंथर का दलित पैंथर का बढ़ गई। दलित पैंथर का विस्तार होने का कारण Raja Dhale का वो लेख था। Raja Dhale हमसे बाद में जुड़े गए और Raja Dhale दलित Raja Dhale दलित पैंथर का ही एक भाग बन गया। तो शुरू में Namdeo Dhasal, जेवी पवार और बाद में Raja Dhale, ये तीनों भी लोग साहित्यिक थे और तीनों साहित्यिक थे। उसने साहित्य के बदले में हाथ में पेन पेन के बजाय और पत्थर लेने का शुरू किया और अब बाद में रास्ते पे आकर लड़ाई लड़ने लगे।
अच्छा, तो जैसे ये आंदोलन आपने उन्नीस सौ सत्तर के दशक में चलाया था, वहाँ से लेके आज तक आपको कोई कोई बदलाव आया हुआ दिखाई देता है, या फिर जो अत्याचार आज दलितों पर हो रहे हैं उसका क्या स्वरूप बदला हुआ है आपको लगता है?
देखो, शुरू में 1970 के बाद आ, हमारा जो संगठन था वो ज़्यादा देर तक नहीं चला। 1975 में तो इंदिरा गांधी जी ने इमरजेंसी प्रोक्लेम किया, तो 75 के बाद तो हमको कुछ काम नहीं कर सकते। हमारा 72 टू 75 तक खाली तीन ही जब बरस हमने काम किया। इस तीन बरस में हमने इस तरह से काम किया कि महाराष्ट्र सरकार हो या कोई, इसमें सबको हमने हिला दिया था। हमने इतना काम किया कि हम उसे उसके बाद में भी 75 में इमरजेंसी चालू होने के बाद हमने तो कुछ ज़्यादा से काम नहीं किया, आ, काम कर नहीं सकते थे क्योंकि पाबंदी थी, हर जगह पे पाबंदी थी। तो उसके बाद अत्याचार तो कम हुए थे कई दिन, मगर आज आज के बारे में बताओगे, अब इस सदी की में बताएंगे तो नाइनटीन टू थाउजेंड फोर्टीन से अगर मैं देखें तो अत्याचार ज़्यादा बढ़ गया है। यानी कि यहाँ की जो पॉलिटिकल पार्टी थी, भारतीय जनसंघ नाम की जो पॉलिटिकल पार्टी थी, जिसके साथ जिसके साथ हम झगड़ते थे, लड़ते थे, वो जब सत्ते पे कांग्रेस से भी हमारा झगड़ा था, कांग्रेस भी अच्छी नहीं थी, मगर कांग्रेस कम से कम डेमोक्रेसी के वजह से हमने मोर्चा निकाल सकते, हम उनको खिलाफ कुछ बोल सकते थे, लिख सकते थे। नाइन टू थाउजेंड फोर्टीन के बाद हम पर बहुत सी पाबंदी आई और इस प्रकार का इतने प्रकार के अत्याचार हो रहे कि इसका नूर बदल गया है, उसका स्वरूप बदल गया, मगर आज भी अत्याचार वैसे ही हो रहे, केवल उसको उसके खिलाफ लड़ने का शस्त्र भी अलग बन गया अभी, क्योंकि अभी सोशल मीडिया है, बाकी के है, तो शस्त्र बदल गया। मगर आज भी ज़्यादा से, जैसे कि आपको मालूम है, GUJARAT में हुआ, यूपी में हुआ, हर जगह दलितों पर अत्याचार होता रहा है और बढ़ता जा रहा है और उसका ख़त्म होने का कोई कोई चिन्ह दिखता नहीं।
अच्छा, तो जैसे आपने इस सरकार के बारे में बात की है, हमने पाँच साल उनका राज इस देश में देखा है। उन्होंने उस अपने कार्यकाल में हर, समाज के हर तबके पर किसी न किसी तरह से अटैक किया है, चाहे वो माइनॉरिटीज़ हो, दलित्स हो या मिडिल क्लास हो, हर हर एक तबके को किसी न किसी तरीके से परेशान किया। फिर भी हमने देखा कि पाँच साल के बाद यही सरकार इतने ज़्यादा बहुमत के साथ वापस आई। क्या आपको ये सिचुएशन डरावनी लगती है? हमें क्या करना चाहिए आगे बढ़ते हुए, आपको क्या लगता है?
पहली तो ये बात है कि ये जो सरकार है वो हिंदुइज्म की है और देश में ज़्यादा से लोग तो हिंदू ही थे, मेजॉरिटी हिंदू है और मुस्लिम माइनॉरिटी बोलो, मुस्लिम नहीं माइनॉरिटी और दलित, ये जो लोग हैं उनकी संख्या में बहुत ही कम है, उनकी मतदाता वो भी कम है।
तो उसके इलेक्शन में इसका उनका प्रभाव ज़्यादा पड़ता है और वो हिंदू के नाम से वोट लेते हैं। जैसे कि हमारे महाराष्ट्र में SHIV SENA है, वो SHIV SENA तो बोलते हैं हम गर्व से कहें कि हम हिंदू है करके, और हिंदू जब होते हैं तो हिंदू का मतलब क्या है? हिंदू का मतलब असमता, हिंदू में कोई किसी प्रकार की समता नहीं है। तो ये जैसे कि शुरू में जैसे थे चार वर्ण थे, वैसे भी आज ही भी वर्ण हर जगह है। और ये हिंदुत्व का वो नारा लगाते, हिंदुत्व का गर्व करते और हम तो हिंदुत्व का विरोध में काम करते। तो बा, बात सरल बात है कि उनका उनका ज़्यादा उनको वोट्स मिलते, थम्पिंग मेजॉरिटी उनको फोर्टीन में भी मिली और अभी नाइनटीन में मिली। ये तो मिलता रहे क्योंकि वो देश की लोक संख्या हिंदुत्ववादी है और आरएसएस जैसे जो संगठन है वो हिंदुत्व का, का राज करना चाहते हैं। और मैं ऐसा कहूँगा कि अभी उनका हिंदुत्व हिंदूवादी लोगों का राज चल रहा है और उसके खिलाफ लड़ने वाली हमारी संख्या बहुत ही कम है। इसलिए शुरू और इसलिए जैसे पहले अत्याचार हो रहे थे वैसे अभी भी अत्याचार होने लगेंगे, लगते रहे, उसका कोई एंड होगा ऐसा मुझे देखता नहीं।
पर क्या आपको लगता है ये सिर्फ धर्म की ताकत पर वापस आ चुके हैं? बिकॉज़ जॉब्स तो नहीं दे पाए हैं ना, इकोनॉमी का कुछ उसमें सुधार या बदलाव ला पाए हैं ना, मिडिल क्लास ना किसी भी तरीके के किसी भी समाज के तबके को वो कुछ भी कर पाए हैं उनके डेवलपमेंट के लिए। तो आपको लगता है ये सिर्फ धर्म की ताक, ताकत पर वापस आए हैं?
धर्म की तो ताकत है, क्योंकि हर आदमी ज़्यादा तो पहले धर्म को मानता है और हिंदूवादी लोग हैं वो पहले अपने धर्म को मानेंगे। और मराठी में एक कहावत भी है कि देव देश और धर्मासाठी हम लड़ेंगे, वो किसके लिए? हम हमारे देश के लड़ेंगे, धर्म के लिए लड़ेंगे। वो धर्म के को लड़ के लिए लड़ने वाले वो जाते हैं, तो धर्म का तो ज़्यादा महत्व देती है। आज भी आप देखोगे ना, ये इतना हिंदुत्व हिंदुइज्म ने है ना कि इसरो जैसा कोई इसरो जैसा कोई वेधशाला होगा तो वहाँ वो साइंटिस्ट साइंटिस्ट है, मगर उनको भी अगर यान को अंतरिक्ष में भेजना होगा तो उसके पहले किसी बमन को बुला के पहला पूजा करेंगे। अब पूजा पूजा और रॉकेट का कोई संबंध नहीं, वो तो प्योरली साइंटिफिक है। तो हर जगह हर जगह में जिधर बड़े बड़े शास्त्रज्ञ भी धर्म के धर्म के सामने झुकते हैं, तो बाकी के सामान्य जनता का तो छोड़ दो, वो तो झुकने वाले, क्योंकि जब तक ये उनके भेजा में ये हिंदुत्व है, मनुवादी है, तब तक वो ख़त्म होने वाला नहीं। और हम देखते हैं कि दिन ब दिन वो चलता रहे, जैसा मैंने इसरो का आपको बता दिया, वो दिन में भी चलता रहा, उसको एंड कहाँ कैसा ला करेंगे, एंड करना बहुत ही करना ज़रूरत है, पर होने की कोई गुंजाइश नहीं।
अच्छा, और इस समय में जैसे हम देख रहे हैं कि पॉलिटिकल स्पेस में जो पार्टीज़ है जो बहुजनों को रिप्रेजेंट करने का दावा करती है, जैसे महाराष्ट्र में है बहुजन वंचित आघाड़ी या यूपी में जैसे समाजवादी पार्टी, बहुजन समाज पार्टी है, ये भी काफ़ी स्ट्रगल कर रहे हैं, ये भी अपना वोट शेयर रखने के लिए। जैसे महाराष्ट्र और यूपी का थोड़ा इक्वेशन अलग है इलेक्शन के टाइम पे, पर जैसे हम देख रहे हैं कि ये सारी ही पार्टियाँ स्ट्रगल कर रही है इस टाइम में अपना वोट शेयर बना के रखने के लिए, जो एक टाइम में जैसे सम, समाजवादी पार्टी का तो गवर्नमेंट रह चुका है, तो ये क्यों हो रहा है?
पॉलिटिकल पार्टी में पहले तो ये बात है कि अपना एक कॉन्स्टिट्यूशन में पॉलिटिकल रिजर्वेशन नाम का एक है। पॉलिटिकल रिजर्वेशन, बाबा साहब अम्बेडकर ने जब पॉलिटिकल रिजर्वेशन की बात की तो 10 बरस के को सीमित थी। 10 बरस के बाद पॉलिटिकल रिजर्वेशन नहीं होनी चाहिए। मैं मैं पॉलिटिकल रिजर्वेशन की बात कर रहा हूँ, मैं नौ, नौकरी की या एजुकेशन की बात नहीं कर रहा हूँ। मैं पॉलिटिकल रिजर्वेशन जो थे वो लोगों ने, हमने किस कभी भी, मैं पचास बरस पचास बरस से मैं काम कर रहा हूँ, हमने कभी भी मांग नहीं की कि उसको रिन्यू किया जाए और पॉलिटिकल रिजर्वेशन रिन्यू किया जाए, हमने कभी भी मांग नहीं की। और ये क्या होता है, पॉलिटिकल रिजर्वेशन होने के कारण हर पार्टी में हर पार्टी में कोई ना सर्वसाधारण ऑर्डिनरी मैन उसको टिकट देते दिलाते, उसको चुन के लाते, और वो जो होता है वो पार्टी का चमचा रहता है। वो चाहे बीजेपी का हो या SHIV SENA का हो या कोई भी पार्टी का हो, वो पॉलिटिकल पार्टी। इसलिए हमारा इस पर ये कहना है कि पॉलिटिकल रिजर्वेशन है वो जब तक ख़त्म नहीं होता है, और एक ही पार्टी जो अच्छी पार्टी होगी, जो बाबा साहब के संविधान के बाजू में लड़ने वाली वो होगी तो कुछ हो सकता है। ये पॉलिटिकल रिजर्वेशन होने के कारण हम हमारे किसी भी आदमी को बिकत ले सकते, बिकत लिया जाता है और उनको उनकी मेजॉरिटी होती है, और क्योंकि उन्होंने कोई भी कोई पत्थर भी चलेगा उनको, मगर पॉलिटिकल रिजर्वेशन कर काम करने लड़ने वाला उनको चाहिए। बाबा साहब को किसी ने हराया? बाबा साहब अम्बेडकर जैसे इतने महान आदमी, उसको जो पॉलिटिकल रिजर्वेशन था इसलिए वो हार गए। तो ये हमारी, मेरी तो ये मांग है, मैं बरसों से मैं मांग कर रहा हूँ कि जब तक पॉलिटिकल रिजर्वेशन ख़त्म नहीं होता है तब तक ये जो पॉलिटिकल पार्टी, छोटी छोटी जो पॉलिटिकल पार्टी है जो लड़ती आ रही है, वो BSP हो या बहुजन आघाड़ी हो, वंचित आघाड़ी हो, ये सब जो पार्टी है वो पार्टी उनको जब मिलेगा जब वो पॉलिटिकल रिजर्वेशन ख़त्म हो जाएगा। जब तक पॉलिटिकल रिजर्वेशन ख़त्म नहीं होता है तब तक कुछ होने वाला नहीं, ये मेरा कहना है।
आज के जो छात्र संगठन है, उन्होंने जो छात्र आंदोलन आज के टाइम पे खड़ा किया है, उसको आप किस तरह से देखते हैं?
छात्र इनफ जो है वो कई तो मुझे अच्छे दिखते हैं, पर उनकी मेजॉरिटी वो मेजॉरिटी में नहीं है।
कई कई जगह विद्यार्थी है, मगर सबसे बड़ा विद्यार्थी का संगठन तो अभाविप है, अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद है। और ये अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद के लोग हैं, ये ज़्यादा से ज़्यादा गुंडा गुंडागिर्दी करने वाले हैं। मैं आपके तरफ से ये कहना चाहता हूँ कि अभाविप के जितने भी विद्यार्थी नेता हो वो सब गुंडा गुंडाई के गुंडागिरी करते हैं, वो गुंड है। और इसके कारण बाकी के जो जो है वो उनके पास पावर है, उनके पास उनकी पॉलिटिकल पार्टी की पावर है, उनके पास पैसा है, उनके हर प्रकार की सुविधा है। और जो बाकी के जो स्टूडेंट रहते हैं वो स्टूडेंट बिल्कुल गरीब घर से आते हैं, उनके पास कोई सुविधा नहीं होती, तो उनके वो उनके लड़ने का जो है वो सीमित रहता है। तो है हर जगह अच्छे अच्छे स्टूडेंट है, वो लड़ाकू है, लड़ते आ रहे हैं, उनका उनके जो प्रॉब्लम है जैसे स्कॉलरशिप का प्रॉब्लम है और कितने बड़े वो प्रॉब्लम के लड़ते हैं। मगर आपने देखा हैदराबाद में हैदराबाद में एक स्टूडेंट को अपने को बलिदान करना पड़ा। हर जगह होते हैं। तो फिर भी ये मेरा ये कहना है कि अभाविप ये ऐसी जो संगठन है वो संगठन को पॉलिटिकल पार्टी, उनकी पॉलिटिकल पार्टी ताकत देती है। वो ताकत के कारण आज का बाकी का प्रोग्रेसिव जो यूनियन है, स्टूडेंट है, वो प्रोग्रेसिव स्टूडेंट यूनियन दिन ब दिन वीक हो रहे वीक हो रहे हैं।
अच्छा, पर जैसे रिसेंटली हमने देखा जैसे जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी में जैसे बापसा का हुआ है फॉर्मेशन, उनका काफ़ी टाइम से काम अच्छे से चल रहा है और पहली बार इस तरह का संगठन बना है इस नेशनल यूनिवर्सिटी में कैपिटल के अंदर, उनका काम आप कैसे देखते हैं?
नहीं, उनका काम तो मैं तो बोला कि उनका काम तो अच्छा बापसा का हो या जेएनयू का, वहाँ का जो यूनियन लीडर है, जैसे आपने देखा वहाँ से आने वाले लीडर कन्हैया कुमार जैसा लीडर था जो अभी इलेक्शन में था, तो क्या नतीजा हो गया कि वो मेजा वो अच्छे लोग अच्छे हैं और वो माइनॉरिटी में है, और माइनॉरिटी जब तक वो मेजॉरिटी में नहीं आएंगे और मेजॉरिटी में नहीं आ सकते क्योंकि उनके पास कोई सुविधा, ज़्यादा सुविधा नहीं, सुविधा न होने के कारण वो लड़ते लड़ते लड़ाकू है, लड़ते रह गए और हमारे जैसे लोग उनको समर्थन भी देते रह गए। वो बड़े भले ही कम होगा मगर हम समर्थन दे, देते रहेंगे। वो चाहे तो जेएनयू को है या कहाँ के जितने भी स्टूडेंट हैं वो अपने हक के जो लिए जो जो भी लड़ेंगे उनके लिए हमारे जैसे लोग उनको हमेशा समर्थन देंगे, रास्ते पे आकर समर्थन देंगे, अगर ज़रूरत पड़ी तो रास्ते पे आकर भी हम समर्थन देंगे।
Thank you for joining us और NewsClick के साथ जुड़े रहने के लिए धन्यवाद।